वायुमंडल की ओजोन परत पृथ्वी को बचाती है गामा किरणों से, एक्स किरणों से, क्लोरोफ्लोरोकार्बन से या फिर पराबैंगनी किरणों से। तो वायुमंडल की ओजोन परत जो है पृथ्वी को किससे बचाती है? पराबैंगनी किरणों से। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और जो पराबैंगनी किरणें हैं यह हमारे स्किन के लिए काफ़ी हानिकारक हैं या फिर घातक हैं, तो डी ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, निम्न में से कौन सा ट्रेस गैस वायुमंडल में नहीं पाई जाती है? मीथेन, ऑक्सीजन, हीलियम या फिर ओजोन। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी का जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा ए, मीथेन। यह जो है वायुमंडल में नहीं पाई जाती है। मीथेन का उत्सर्जन कहाँ कहाँ से होता है? ये पशुओं की जुगाली से, यानी कि जो पशुएं जुगाली करते हैं, मुँह बार बार चलाते हैं, और धान के खेत से खास करके निकलता है मीथेन। तो ए ऑप्शन करेक्ट है। गुटेनबर्ग के अनुसार वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस की मात्रा होती है सिक्स सिक्सटी पॉइंट फाइव प्रतिशत, sixty four point four four प्रतिशत, seventy eight point zero eight percent या फिर एटी फाइव पॉइंट टू परसेंट। कितनी होती है? ये होती है seventy eight point zero eight percent. C option क्या है? करेक्ट है। भारत में उच्चतम ज्वार क्षेत्र किसके पास देखा जाता है? गुजरात तट पर, सुंदरबन क्षेत्र में, विशाखापत्तनम में या फिर तमिलनाडु के पास देखा जाता है। पूछा गया है उच्चतम ज्वार किस क्षेत्र में देखा जाता है, तो यह कहाँ पे? यह देखने को मिलता है गुजरात के तट पर। ए ऑप्शन करेक्ट है। फिर से सूची एक और सूची दो से मिलाना है। एक तरफ दिया गया आकृति और दूसरी तरफ दिया गया अपरदन के प्रकार। जियोजन किसके कारण से होता है? तो जियोजन होता है पवन के अपरदन के कारण। ए का ए का तीन। पोलजे, पोलजे भूमिगत जल के कारण होता है। और केम क्या है? यह हिमानी है, हिमानी के कारण होता है। और रेपिडस बहता जल। ए का तीन, बी का चार, ए का तीन और बी का चार किसमें है? डी ऑप्शन दिया गया और डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। भू अभिनति को घेरे दृढ़ भूभाग को कोबर ने कहा था क्रेटोजन, प्राइमा, प्राइमारम्फ, एंडरम्फ या फिर मोनाडाइक, मोनाडाक। तो इसको क्या कहा था? इसको कहा था क्रेटोजन। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। कम ज्वार और उच्च, कम ज्वार और उच्च ज्वार के बीच ऊंचाई में लंबवत अंतर क्या कहलाता है? ज्वारी ढलान, ज्वारी उन्नयन, ज्वारी परास या फिर ज्वारी ऊंचाई। तो यह कहलाता है ज्वारी परास। सी ऑप्शन क्या है? करेक्ट है। सॉरी। नदी अपरदन के से विकसित भू आकृतियों का निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम है? तंग घाटी, बाढ़ी मैदान, तलहटी मैदान, डेल्टा। तंग घाटी, तलहटी मैदान, बाढ़ी मैदान या फिर डेल्टा। तो इसका जो सही क्रम है वह क्या है?
तंग घाटी, तलहटी मैदान, बाढ़ी मैदान और डेल्टा। ऑप्शन नंबर बी क्या है? बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से किस में यांत्रिक अपक्षय की तुलना में रासायनिक अपक्षय ज़्यादा प्रभावपूर्ण होता है? आर्द्र शुष्क क्षेत्र में, शुष्क क्षेत्र में, तटीय क्षेत्र में या फिर शीत शीतोष्ण क्षेत्र में। तो कहाँ होता है? यह होता है शीत शीतोष्ण क्षेत्र में। डी ऑप्शन क्या है? करेक्ट है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। माउंट सेंट हेलेंस विश्व के किस भाग में अवस्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका, जावा सागर, अंडमान सागर या फिर एजियन सागर। तो क्या है? यह है संयुक्त राज्य America. Option number A correct है। और माउंट सेंट हेलेंस संयुक्त राज्य अमेरिका में अवस्थित है। यह यूएसए में भी स्थित अन्य पर्वत जो है अलग अलग कई सारे पर्वतें हैं, Alaska range, Rocky Appalachian, Rocky Appalachian, Cascade range और सियरा माद्रे आदि यहाँ पे क्या है यूएसए में अवस्थित हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं। ऐसी नदी घाटियों को क्या कहते हैं जिनके मार्गों का नियंत्रण ऐसे कारकों द्वारा होता है जिन्हें निर्धारित नहीं किया जा सकता? अनुवर्ती, परवर्ती, अक्रम अक्रमवर्ती या फिर अनानुवर्ती। इसको कहा जाता है अक्रमवर्ती। सी ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा सुस्थैतिक संचलन का प्रतिफल है? स्थल भाग का उत्थान, समुद्र तल का उत्थान एवं धंसाव, विभिन्न स्वरूपों का निर्माण या फिर डी है नदी धाराओं का निर्माण। तो क्या हो जाएगा? यह है समुद्र तल का उत्थान एवं धंसाव। बी ऑप्शन क्या है? करेक्ट है। क्षतिपूर्ति तरल संकल्पना के प्रतिपादक हैं प्राट, एयरी, हैफोर्ड, बोबी या फिर जोली। कौन है? यह है प्राट। ए ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर प्रभावित होती है? तापी, कृष्णा, महानदी या फिर गोदावरी। कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर प्रभावित प्रवाहित होती है? तो वह नदी है तापी नदी। ए ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। इनमें से कौन भू अभिनति की संकल्पना से संबंधित नहीं है? हाल एडाना, डेविस, हाग या फिर सुकर्ट। कौन है? यह नहीं है हाग। सी ऑप्शन क्या है? करेक्ट है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्न में से किसने प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत का प्रतिपादन किया? Harry Hess, Hallam, W J Morgan या फिर हर्ट हर्टजल ने हर्टजल ने किसने किया है? यह क्या है? हैरी हैस ने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन लेते हैं। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में नगरीय जनसंख्या के उच्चतम प्रतिशत को अभिलिखित किया था, किया गया था? मध्य प्रदेश, हरियाणा, बिहार या फिर उत्तर प्रदेश। बात हो रही है 2011 की जनगणना की, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ पे थी? सॉरी, पूछा गया उच्चतम प्रतिशत, नगरीय उच्चतम प्रतिशत क्या थी? वो हरियाणा की थी। बी ऑप्शन करेक्ट है। और सबसे ज़्यादा जनसंख्या, सबसे ज़्यादा संख्या कहाँ पे थी? वो उत्तर प्रदेश की थी। अगला क्वेश्चन लेते हैं। पेनप्लेन नदी समतल की वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे अवधारणा को किसने प्रतिपादित किया था? C A Cotton, van Richthofen, Crick में या फिर अल्फ्रेड वान वेगनर ने। किसने किया है? यह क्या है? क्रिक में ने। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारतीय मानक समय रेखा साढ़े बयासी डिग्री किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु। कहाँ से नहीं गुजरती है? यह तमिलनाडु से नहीं गुजरती है। एक याद रखिएगा ट्रिक, यू मोका, यू मोका। उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से जाएगा। कहाँ कहाँ से गुजरती है इसको पहले जान लीजिए। यह गुजरती है लगभग उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश, पाँच राज्यों से गुजरती है। यू मौका याद कर लीजिएगा, कभी नहीं भूलेगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। किस देश से भूमध्य रेखा और मकर रेखा दोनों गुजरती हैं? पेरू, चिली, इंडोनेशिया या फिर ब्राजील। तो भूमध्य और मकर रेखा दोनों किस देश से होकर गुजरती हैं? वह देश है ब्राजील। ऑप्शन नंबर डी सही है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किन द्वीपों के नज़दीक से गुजरती है? हवाई द्वीप, कुक द्वीप, सेंटा क्रूज द्वीप या फिर फिजी द्वीप। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा की बात हो रही है तो कहाँ से गुजरती है? यह फिजी द्वीप से होकर गुजरती है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कौन सी मानी गई है? जीरो डिग्री देशांतर, साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश, जीरो डिग्री अक्षांश या फिर एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर। तो किसको माना गया है? एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा माना गया है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। आल्प्स पर्वत में हैटरहार्न एक उदाहरण है। अरेत का, पिरामिडी शिखर का, प्लम प्लग डोम का या फिर होस्ट का। तो किसका उदाहरण है? आल्प्स पर्वत ये उदाहरण है पिरामिडी शिखर का। बी ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। एक तरफ दिया योजनाएँ और दूसरी तरफ दिया है उससे रिलेटेड नदियाँ। फरक्का परियोजना यह किस पर है? यह गंगा नदी पर है। माताटीला परियोजना यह बेतवा नदी पर है।
काकरापार परियोजना यह जो है तापी नदी पर है गुजरात में, और नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी पर है, ये आपको पता होगा। ए का चार और डी का एक, ए का चार डी का एक किसमें दिया गया है? ए ऑप्शन में दिया गया है और ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए इस सेशन को यहीं तक रखते हैं और हम उम्मीद करते हैं सेशन आपको पसंद आ रहा होगा। सेशन पसंद आए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसकी पीडीएफ के लिए आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।